सो हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी लोग? सो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले the top four upcoming bike जो कि इंडियन मार्केट में यामाहा की तरफ से लॉन्च होने वाली है। एंड गाइस ये जो है गाड़ियाँ 2022 में ही ये गाड़ियाँ इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएंगी। एंड गाइस आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो होने वाली है, ठीक है ना। सो वीडियो को जो है आप लोग एंड तक जरूर देख लेना, क्योंकि शायद से आप लोगों की ड्रीम बाइक इसमें से कोई एक हो जाए, ठीक है। सो सारी डिटेल्स जो है इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगी चारों bikes की। सो फुल वीडियो जो है देख लेना। एंड जो है अगर आप लोग चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन जो दबा दीजिए, वीडियो को जो लाइक और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए इस बिना देरी के हम लोग अभी अपने वीडियो के ऊपर आ जाते हैं। तो अपनी लिस्ट में जो सबसे पहली बाइक है वो है दी ओनली mt15, ठीक है। तो mt15 का जो न्यू मॉडल है इंडियन मार्केट में अभी लॉन्च होने वाले है। मैंने काफ़ी सारे वीडियोस इसके बारे में बता दिया है, लेकिन जो मेन मेन फीचर्स हम लोग इसमें मिल रहे हैं उसके बारे में मैं बता देता हूँ, एंड जो launch date है उसके बारे में मैं बता दूंगा, एंड जो प्राइसिंग है क्या होने वाला है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग फीचर्स की बात करें तो इस गाड़ी में हम लोग को एक न्यू लुक्स में देखने को मिलेगा, जो सबसे बड़ा एक इंपॉर्टेंट चेंज यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड जो है हम लोगों को ये यहाँ पे जो है हम लोगों को डुअल चैनल एबीएस के साथ यहाँ पे जो है हम लोगों को फ्रंट में यूएसडी सस्पेंशन मिलने वाला है, ठीक है। जैसे कि R one five V four में मिलता है उसी टाइप का यहाँ पे हम लोग को यूएसडी सस्पेंशन मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड जो लुक्स है वो हम लोगों को एम टी जीरो सेवन से इंस्पायर देखने को मिलेगा। सो अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें तो इस गाड़ी का जो एक्स शोरूम प्राइस है एक्सपेक्टेड है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड के करीब, जो कि टॉप मॉडल होने वाले उसमें हम लोग को जो, अ, क्विक शिफ्टर वगैरह एंड जो ट्रैक्शन कंट्रोल है वो चीज़ें अगर हम लोग को एड ऑन किया जाएगा तो one lakh sixty five thousand के करीब इसका एक्स शोरूम प्राइस जाएगा एंड वन लाख एट्टी फाइव के करीब इसका ऑन रोड प्राइस चला जाएगा इंडियन मार्केट में, ठीक है। तो launch date की अगर हम लोग बात करें तो एक्सपेक्टेड है फरवरी तक, क्योंकि guys R one five S जो हम लोग सोच रहे थे कि दिसंबर के महीने में लॉन्च होगी, लेकिन वो नवंबर सेवनटीन को ही वो लॉन्च हो गई। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इस गाड़ी का जो लॉन्च है वो फरवरी या फिर मार्च तक हो जाएगी इंडियन मार्केट में। सो गाइस अपनी लिस्ट में जो दूसरी बाइक है वो है the only R one two five. जी हाँ गाइस, आर वन टू फाइव जो इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाले हैं। एंड गाइस इसका भी एक रीज़न है, क्योंकि गाइस सभी कंपनी के पास वन ट्वेंटी फाइव सीसी में bikes है, लेकिन गाइस यामाहा के पास एक भी वन ट्वेंटी फाइव सीसी bikes नहीं है। And I think Yamaha launch कर देगी 2022 में, क्योंकि गाइस सबसे बड़ा जो हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा इस गाड़ी को लॉन्च होने के लिए कि पेट्रोल का जो रेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जा रहा है। उस हिसाब से देखा जाए तो लोगों को वन ट्वेंटी फाइव सीसी खरीदने का ज़्यादा जोश है। अभी जो है हम लोगों को इंडियन मार्केट में यामाहा की तरफ से Yamaha आर वन टू फाइव जो है मिलने वाला है, जिसमें हम लोगों को वन ट्वेंटी फोर सी का इंजन देखने को मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करेगा सबसे ज़्यादा, मतलब कि पंद्रह बी एच पी तक हम लोग को यहाँ पे पावर देखने को मिलेगा। एंड जो टॉर्क है वो हम लोग को ट्वेल्व एन एम टॉर्क तक देखने को मिलेगा। एंड आई थिंक इसको बीट कोई भी गाड़ी नहीं कर सकती, जो कि K T M R C one twenty five है वो भाई मतलब कि इसके सामने मच्छर ही है, ये मैं बता देता हूँ गारंटी के तौर पे। अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें वन लाख फोर्टी थाउजेंड या फिर थर्टी फाइव थाउजेंड इसका एक शोरूम प्राइस होने वाला है। एंड जो इसका on road price one lakh sixty या फिर सिक्सटी फाइव थाउजेंड के करीब इसका एक showroom price on road price चला जाएगा, ठीक है। सो गाइस अगर हम लोग इसकी launch date की बात करें तो इंडिया में ये जो गाड़ी 2022 के मिड तक इंडियन मार्केट में ये लॉन्च हो जाएगी। एंड जो प्राइसिंग के बारे में मैंने बता दिया one lakh sixty five thousand maximum इसका प्राइस होने वाला है। तो गाइस हमारे लिस्ट में जो तीसरी गाड़ी है वो है the only Yamaha M T one twenty five. जी हाँ guys, Yamaha R one two five के बाद एम टी वन ट्वेंटी फाइव भी पीछे नहीं रहने वाली है, क्योंकि guys R one two five जो है एक स्पोर्ट्स बाइक है, फुल्ली फैट बाइक है। तो उसके बाद ये जो यामाहा जो है हम लोगों को एक नेकेड बाइक ज़रूर से ज़रूर प्रोवाइड करने वाली है। फीचर वाइज हम लोगों को ये सेम देखने को मिलेगा आर वन फाइव वी थ्री या फिर आर वन टू फाइव के जैसा हम लोग को फ्रंट में वही हंड्रेड सेक्शन एंड रियर में जो है हम लोग को हंड्रेड फोर्टी सेक्शन का टायर देखने को मिलेगा। एंड जो है हम लोग को इसका जो लुक्स है, लुक्स की अगर हम लोग बात करें, हम लोग को सेम mt15 जैसा ही हम लोग को देखने को मिलेगा। इस बीच में जो हम लोग को प्रोजेक्टर हेडलाइट मिलेंगे एंड ऊपर के साइड जो है हम लोग को डी आर एल्स वगैरह मिल जाएंगे। सो, अगर हम लोग इसकी जो प्राइसिंग की बात करें, इसका जो प्राइसिंग एक्सपेक्टेड है वन लाख थर्टी थाउजेंड इसका एक शोरूम प्राइस रहने वाला है। एंड जो on road price one lakh fifty thousand के करीब होने वाला है। तो गाड़ी का जो प्राइसिंग है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग रखा गया है कि मैं अगर बोलूँगा कि वन ट्वेंटी फाइव सी सी के हिसाब से, नेकेड स्पोर्ट्स बाइक के हिसाब से, तो ये गाड़ी तहलका ही मचा दे। तो गाइस हमारे लिस्ट में जो सबसे लास्ट बाइक है वो है the only Yamaha R three. जी हाँ गाइस, यामाहा जो है हम लोगों को आर थ्री या फिर एम टी ज़ीरो थ्री, इन दोनों में से कोई भी एक गाड़ी जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एंड तक लॉन्च हो जाएगी। ये गाइस मैं ऑफिशियल न्यूज़ तो नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन गाइस मैं जब आर वन फाइव वी फोर का रिव्यू करने गया था, कंपनी की तरफ से मेरे को ये बोला गया था कि एम टी ज़ीरो थ्री या फिर आर थ्री भी आ सकती है। तो मेरे ख्याल से पहले जो ये लोग एम टी ज़ीरो थ्री को लॉन्च करेंगे, उसके बाद आई थिंक आर थ्री को ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आई थिंक लॉन्च करेंगे, ठीक है। लेकिन guys M T zero three अगर हम लोग बात करें, इस गाड़ी में हम लोग को काफ़ी अच्छा खासा फीचर्स मिलेगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो चेंज यहाँ पे देखने को मिलेगा कि इसका जो लुक्स है हम लोग को सेम, आप लोग अगर देखोगे mt15 अभी जो चल रही है उसी टाइप का यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा, लेकिन जो पावर है भाई फोर्टी टू बी एच पी तक हम लोग को यहाँ पे पावर देखने को मिलेगा and twenty nine N M torque देखने को मिलेगा, जो कि इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा हो जाएगा तीन सौ सीसी के अंदर। एंड ये भाई ईजिली ड्यूक 390 को बीट कर देगी, ठीक है। मतलब कि यार बच्चों का खेल हो जाएगा। इसका जो टॉप स्पीड की अगर हम लोग बात करें ना, इस गाड़ी में हम लोग को 175 प्लस का टॉप स्पीड ये आराम से अचीव कर लेगी। एंड अगर हम लोग आर थ्री की बात करें, उसमें तो भाई छोड़ ही दो, 195 के ऊपर वो आराम से चली जाएगी अगर हम लोग ड्रैग रेस की बात करें तो, ठीक है।
सो, गाड़ी का जो लुक्स है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। बीच में हम लोग को एक प्रोजेक्टेड हेडलाइट मिलने वाला है। अगर हम लोग फीचर्स की बात करें तो इसमें जो है हम लोग को फ्रंट में जो यूएसडी सस्पेंशन मिलेगा एंड जो रियर में जो है हम लोग को मोनोसेक सस्पेंशन देखने को मिलेगा, ठीक है। जो सीट है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रंट का जो सीट है वो काफ़ी ज़्यादा राइडर सीट है, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कंफर्टेबल है। लेकिन गाइस जो रियर सीट है वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है, थोड़ा सा हाइट है, लेकिन ठीक है, चल जाएगा, ठीक है। सो अगर हम लोग बात करें इसकी टायर सेक्शन के फ्रंट में हम लोग को हंड्रेड सेक्शन का मिलेगा एंड जो रियर में जो है हम लोग को वन फोर्टी सेक्शन का ही मिलेगा। एंड गाड़ी का जो स्पीड है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें, इसका जो प्राइसिंग है सबसे हाई हो जाएगा एज ए तीन सौ C C bike, three hundred C C bike के हिसाब से इसका प्राइसिंग सबसे हाई होने वाला है as a naked sports bike, ठीक है। तो इसका जो एक शोरूम प्राइस एक्सपेक्टेड किया जा रहा है one lakh sorry two lakh ninety thousand या फिर तीन लाख के करीब इसका एक शोरूम प्राइस एक्सपेक्टेड किया जा रहा है। मतलब कि आप लोग समझ लो तीन लाख तीस हज़ार के आसपास इसका ऑन रोड प्राइस चला जाएगा इंडियन मार्केट में। सो गाइस ये था चार गाड़ियाँ जो कि इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली हैं, या फिर आप लोग बोल लो पांच गाड़ियाँ। आर थ्री है, एम टी जीरो थ्री है, mt15 जो न्यू मॉडल वो भी है, एम टी वन ट्वेंटी फाइव है एंड आर वन टू फाइव है। तो पांच गाड़ियाँ ये जो है इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एंड तक। एंड प्राइसिंग सारे डिटेल्स जो मैंने दे दिए, अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट्स हो तो जरूर यार मेरे को कमेंट्स में पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। एंड गाइस आप सबसे मैं बस यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग चैनल पर नए हो जरूर जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन जो दबा दीजिए, वीडियो को जो लाइक और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।